नमस्कार दोस्तों, मैं V Chaturvedi Pathfinder education YouTube channel पर आप सभी मित्रों का स्वागत करता हूं। मित्रों, आपसे निवेदन है, यदि हमारे चैनल पर आप प्रथम बार हैं तो हमारे चैनल को लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करें तथा बेल आइकन भी दबा लें, जिससे शिक्षा जगत से संबंधित जो भी महत्वपूर्ण अपडेट हो वो आपको यथाशीघ्र प्राप्त हो सके। साथ ही साथ चैनल पर बायोलॉजी अभ्यर्थियों के लिए फ्री टेस्ट सीरीज चल रही है, उसको भी बायोलॉजी के सभी अभ्यर्थी ज्वाइन कर सकते हैं। पहली सूचना निकल के आ रही है उत्तर प्रदेश लोक सेवा आयोग से, एलटी भर्ती पूरी होने पर ही दूसरी का भेजेंगे अधियाचन। आप सभी जानते हैं, अभी कल के न्यूज़ पत्रों में यह सूचना छाई हुई थी प्रमुखता से कि एलटी ग्रेड में जल्द ही नई भर्ती आने के आसार हैं। तो उसी का स्पष्टीकरण आज के न्यूज़ पत्रों में मिल रहा है कि राजकीय माध्यमिक हाई स्कूल और इंटर कॉलेजों में एलटी ग्रेड के दस हज़ार सात सौ अड़सठ पदों की जो भर्ती प्रक्रिया चल रही है, उसके पूरे होने के बाद ही एलटी ग्रेड में दोबारा से अधियाचन मांगा जाएगा और इस अधियाचन के मांगने के बाद कहीं पुनः से भर्ती प्रक्रिया शुरू की जाएगी और नई भर्ती आएगी। तो इसमें अभी समय लग सकता है मित्रों, जैसा कि दिया भी गया है। शासन ने माध्यमिक शिक्षा निदेशक को अगली भर्ती संबंध में तैयारी करने के निर्देश दिए हैं। वर्तमान में अधियाचन की स्थिति स्पष्ट नहीं होने के कारण फरवरी 2021 से पहले नई भर्ती शुरू होने के आसार नहीं दिख रहे हैं। तो इस तरह से फरवरी तक आपको इंतज़ार करना पड़ सकता है, लेकिन आप अपनी तैयारी जारी रखें, क्योंकि फरवरी में ही सही लेकिन वैकेंसी आपको एलटी ग्रेड में पुनः से देखने को मिलेगी। और जो 2021 का वर्ष है वह एक सुनहरा वर्ष तैयारी करने वाले अभ्यर्थियों के लिए साबित होने वाला है। तो आप अपने जोर शोर से तैयारी को जारी रखें और जल्द ही आपको एलटी ग्रेड में एक अच्छी वैकेंसी देखने को मिलेगी। जैसा कि आप देख पा रहे हैं, इसमें स्पष्ट लिखा भी है कि लगभग दस हज़ार पदों के होने के अनुमान, तो जो नया अध्याचन आना है उसमें लगभग दस हज़ार पदों के होने के अनुमान लग रहे हैं। अभी पूरी न हो सकने वाली भर्ती प्रक्रिया जारी है। उत्तर प्रदेश लोक सेवा आयोग सामाजिक विज्ञान महिला शाखा के लिए सफल अभ्यर्थियों के दस्तावेजों का सत्यापन कर रहा है, जो 17 दिसंबर तक चलेगा। उसके बाद जिन अभ्यर्थियों के दस्तावेजों में कमी है उसे पूरा करने के लिए अधिकतम दो महीने का समय देना होगा। तो इस तरह से अधियाचन की जो प्रक्रिया है वह इस भर्ती के पूरा होने के बाद ही हो पाएगी, क्योंकि अभी तमाम पदों के लिए अधियाचन जो आया था, जो भर्ती प्रक्रिया चल रही है, उसमें पुराने अभ्यर्थी जो कि पिछली भर्ती में शामिल हैं, उन अभ्यर्थियों के सत्यापन चल रहे हैं डॉक्यूमेंट वगैरह के। तो इसके बाद ही अधियाचन भेजा जाएगा और उसके बाद एक नई वैकेंसी आपको एलडी ग्रेड में देखने को मिलेगी। अगली जो सूचना है वो निकल के आ रही है उनहत्तर हज़ार शिक्षक भर्ती से संबंधित। एसटी की बची ग्यारह सौ तैंतीस सीटों पर एससी अभ्यर्थियों का दावा। परिषदीय माध्यमिक स्कूलों में उनहत्तर हज़ार सहायक अध्यापक भर्ती में अनुसूचित जनजाति वर्ग के खाली रहे ग्यारह सौ तैंतीस सीटों को अनुसूचित जाति में परिवर्तित करने की मांग तेज हो गई है। इसको लेकर के छात्र प्रदर्शन कर रहे हैं और उनकी मांग है कि एसटी की जो बची हुई 1133 सीट है उसको एससी में परिवर्तित किया जाए और उसकी एससी अभ्यर्थियों की सहायता से इस पूरे खाली पदों को भर दिया जाए। जैसा कि दिया गया है, बेरोजगारों ने सोमवार को प्रदर्शन किया। शिक्षा निदेशालय स्थित बेसिक शिक्षा परिषद मुख्यालय के बाहर पहुँचे एससी वर्ग के दर्जनों अभ्यर्थी। तो यह बात लेकर के दर्जनों अभ्यर्थी बेसिक शिक्षा परिषद कार्यालय पहुँचे। आज के न्यूज़ पत्रों में भी यह बात प्रमुखता से छाई हुई है कि रिक्त रह जाने वाले उन पदों को यथास्थित न रखते हुए एसटी या एसटी के अभ्यर्थियों द्वारा परिवर्तित कर इसको भर दिया जाए, ऐसी मांगों को लेकर के अभ्यर्थी धरना दे रहे हैं, प्रदर्शन करना है। सचिव प्रताप सिंह बघेल और उप सचिव अनिल कुमार की गैर मौजूदगी में अभ्यर्थियों ने कार्यालय में ज्ञापन दे, दे दिया। अगली महत्वपूर्ण अपडेट निकल के आ रही है बायोलॉजी अभ्यर्थियों के लिए। टीजीटी जीव विज्ञान का अलग से मांगा गया अधियाचन। तो आज स्पष्ट रूप से आयोग की तरफ से नोटिस भी जारी कर दी गई है, न्यूज़ पत्रों में भी आया है कि आयोग आज से साइट को खोलेगा और पुनः से अधियाचन मांगेगा। उत्तर प्रदेश माध्यमिक शिक्षा चयन बोर्ड प्रशिक्षित स्नातक टीजीटी पीजीटी से संबंधित जो साइट है उसको खोल करके अधियाचन मांगेगा। इसकी सूचना आज के न्यूज़ पत्रों में दी गई है। अलग से ले, लिए जाने वाले 8 से 15 दिसंबर तक अधियाचन के लिए पोर्टल खोला जाएगा। जिला विद्यालय निरीक्षकों को निर्देश दिया गया है कि यह अधियाचन पोर्टल मात्र जीव विज्ञान और विज्ञान के लिए ही खोला गया है, अन्य किसी विषय के लिए नहीं। 15 दिसंबर के बाद कोई भी अधियाचन स्वीकार नहीं किया जाएगा, यानी 15 दिसंबर से पहले पहले जो अधियाचन है वह आयोग आ जाना चाहिए। ऑनलाइन या ऑफलाइन किसी भी माध्यम से अधियाचन यथाशीघ्र भेजा जाए, इसकी वकायत शुरू कर दी गई है और 8 तारीख से 15 दिसंबर तक आयोग अधियाचन स्वीकार करेगा। 15 दिसंबर के बाद कोई भी अधियाचन स्वीकार नहीं होगा। उप सचिव नवल किशोर की ओर से जारी सूचना के मुताबिक चयन बोर्ड के संज्ञान में यह आया है कि 8 नवंबर 2019 तक ऑनलाइन प्राप्त विज्ञान विषय के अधियाचन में जीव विज्ञान विषय की रिक्तियां, रिक्तियों को भी शामिल किया गया था।
इसी कारणवश जो अलग अलग विषय बनाए गए हैं विज्ञान और जीव विज्ञान, उनको अधियाचन पुनः से मांग करके स्थिति स्पष्ट करने की बात कही जा रही है। विज्ञान विषय के पाठ्यक्रम में ही जीव विज्ञान समाहित है। जीव विज्ञान विषय को विज्ञप्ति में शामिल करने के लिए पूर्व में प्राप्त विज्ञान विषय के अधियाचन को निरस्त करने विज्ञान करके विज्ञान विज्ञान एवं जीव विज्ञान विषय का अलग अलग पुनः से अधियाचन इसी कारणवश मांगा गया है। तो इस तरह से मित्रों आठ से पंद्रह के बीच में बायोलॉजी अभ्यर्थियों का अधियाचन आ जाएगा। साथ ही साथ विज्ञान के जो भी अभ्यर्थी हैं उनके लिए भी पुनः से अधियाचन आएगा। अगली सूचना उसी से संबंधित है। चयन बोर्ड निरस्त कर चुका है विज्ञापन। चयन बोर्ड शीर्ष कोर्ट की सिविल अपील राज संजय सिंह व अन्य बनाम उत्तर प्रदेश शासन में पारित आदेश 26 अगस्त 2020 के अनुपालन में एक ही परीक्षा के में तदर्थ शिक्षक व अन्य प्रतियोगियों के बीच भिन्न भिन्न अंक देने की व्यवस्था में सुधार करने हेतु विज्ञापन निरस्त कर चुका है। इस महीने के लास्ट तक विज्ञापन आने के आसार है। जैसा कि आप देख पा रहे हैं, यह नोटिस है माध्यमिक शिक्षा चयन बोर्ड के द्वारा जो कि जारी की गई है और इसमें स्पष्ट यह कहा गया है कि जो अधियाचन है वह 8 से 15 दिसंबर तक खुला होगा और जितने भी विद्यालय हैं वो सभी ऑनलाइन या ऑफलाइन किसी माध्यम से जीव विज्ञान और विज्ञान विषय से संबंधित जो भी पद खाली हैं उनकी स्थिति स्पष्ट करें और पदों का विवरण देते हुए अधियाचन भेजें। तो इस तरह से यह एक बहुत बड़ा अपडेट है बायोलॉजी अभ्यर्थियों के लिए, क्योंकि बायोलॉजी अभ्यर्थी काफ़ी दिनों से इसके लिए संघर्षशील थे और अभी भी स्थिति स्पष्ट नहीं हो पा रही थी। काफ़ी बच्चे परेशान भी थे कि आयोग क्या करेगा, कब देगा नया वैकेंसी और बायोलॉजी को शामिल करेगा या नहीं शामिल करेगा। तो अब इस तरह से स्थिति स्पष्ट हो गई पूर्णतः कि जल्द ही बायोलॉजी अभ्यर्थियों को भर्ती में शामिल किया जाएगा और साथ ही साथ उसके लिए अधियाचन मांगा गया है। इसकी नोटिस आयोग के द्वारा भी जारी कर दी गई है। अब तक आयोग यह कहता रहा है कि अगर आयोग के द्वारा कोई नोटिस न जारी किया जाए तो तथ्यों पर विश्वास न किया जाए। इसी कारण बस विद्यार्थियों के बीच भ्रम की स्थिति जो कि अब स्पष्ट हो चुकी है। अलग अलग अधियाचन के लिए आज से पंद्रह तक खुलेंगे पोर्टल। उत्तर प्रदेश माध्यमिक शिक्षा चयन बोर्ड की ओर से टीजीटी एवं प्रवक्ता का विज्ञापन निरस्त किया जाने के बाद अब नए सिरे से टीजीटी जीव विज्ञान विज्ञान का अलग अलग अधियाचन लिया जाएगा। इसके लिए उत्तर प्रदेश माध्यमिक शिक्षा चयन बोर्ड पंद्रह दिसंबर दो हज़ार बीस तक 8 से 15 दिसंबर 2020 तक पोर्टल खोलेगा। इस दौरान केवल टीजीटी विज्ञान एवं जीव विज्ञान के लिए ही अधियाचन लिया जाएगा। इसमें दूसरे विषय का अधियाचन स्वीकार नहीं होगा। ऐसे में नए विज्ञापन में पदों की संख्या में अंतर नहीं होगा।
आगे दिया है, चयन बोर्ड ने कहा नए अधियाचन में विज्ञान, जीव विज्ञान के अलावा दूसरे विषयों के पदों को शामिल नहीं किया जाएगा। आगे दिया है, अधियाचन में विज्ञान एवं जीव विज्ञान के खाली पदों को मिला करके उसे टीजीटी विज्ञान के रूप में विज्ञापित किया गया था। नए तरीके से विज्ञापन जारी करने से पहले यूपी बोर्ड की ओर से इंटरमीडिएट 1921 में बदलाव नहीं किए जाने से पूरी भर्ती प्रक्रिया विवाद में फंस सकती थी। इस कारण चयन बोर्ड ने पूरी भर्ती प्रक्रिया को स्थगित कर दिया। विज्ञान एवं जीव विज्ञान के लिए नए सिरे से अलग अलग अधियाचन लेने अधियाचन लेने का निर्णय लिया गया। मित्रों, एक बार पुनः से आपसे निवेदन कि यदि आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकन दबा लें तथा अपने दोस्तों में भी शेयर कर दें, जिससे ज़्यादा से ज़्यादा अभ्यर्थी हमारे न्यूज़ चैनल से जुड़ सकें और जो भी महत्वपूर्ण अपडेट हैं शिक्षा जगत से संबंधित उसका लाभ प्राप्त कर सकें। तो सूचना सुनने के लिए आप सभी मित्रों का बहुत बहुत धन्यवाद।